दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करूंगा माना यानी कि Decentraland के बारे में, क्यों ये पंप नहीं हो रहा, कब तक पंप होता हुआ हमें यहाँ पे दिख सकता है, कहाँ पे इसकी रियल बाइंग सेलिंग बनती है एंड क्या टारगेट हम इसके लिए चल सकते हैं, सब यहाँ पे हम वीडियो के अंदर समझेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ना, आपको पसंद आए तो डेफिनेटली लाइक शेयर सब्सक्राइब आप वीडियो को कर सकते हो। अब हम सबसे पहले समझते हैं कि माना पंप क्यों नहीं हो रहा या फिर कोई भी क्रिप्टो करेंसी पंप क्यों नहीं होती, उसका प्राइस ऊपर की साइड क्यों नहीं जाता। तो यहाँ पे बहुत ही बेसिक सा और बहुत ही सिंपल सा रीजन रहता है, जो रीजन रहता है डिमांड और सप्लाई के ऊपर। तो यहाँ पे जब भी किसी टोकन की डिमांड बढ़ती है तो उसका प्राइस बढ़ता है एंड सप्लाई अगर उसकी रिमेन्स कॉन्स्टेंट रहती है तो। तो यहाँ पे होता क्या है बेसिकली, अगर हम बात करें कि माना जब पिछले टाइम में पंप करा था तो क्यों पंप करा था, तो पास्ट टाइम्स के अंदर अगर हम देखें, पिछले दो तीन महीने की बात करें तो माना के अंदर जो ये वाला उछाल आया था, अगर हम चार्ट के हिसाब से देखें, जब माना यहाँ पे पंप करा था लगभग स्टार्टिंग में, तो एक न्यूज़ आई थी, आपने भी सुनी होगी कि सैमसंग ने माना के साथ पार्टनरशिप करी है एंड सैमसंग एंटर करा है यहाँ पे मेटावर्स के अंदर थ्रू Decentraland, यानी कि सैमसंग ने Decentraland जो कि माना का एक खुद का इकोसिस्टम है, वहाँ पे जो वर्चुअल वर्ल्ड है Decentraland, वहाँ पे एक वर्चुअल यहाँ पे ऑफिस खोला है सैमसंग ने अपना, अपने एक तरह से एडवर्टाइज करने के लिए, एंड उसको एक नया नाम दिया था। यहाँ पे आप न्यूज़ पढ़ सकते हो, ये न्यूज़ लगभग थी, यहाँ पे आप देखोगे तो 6 जनवरी की ये न्यूज़ थी एंड आप देखो चार्ट्स के ऊपर कि 6 जनवरी को माना कहाँ पे था। तो ये देखो 6 जनवरी को मैं आपको दिखाता हूँ कि माना कितना था यहाँ पे 6 जनवरी के आसपास। तो ये थी न्यूज़ और 6 जनवरी के आसपास अगर आप माना को देखोगे तो ये रहा माना। माना का प्राइस यहाँ पे था लगभग two three point four dollar. यानी मैंने आपको वहाँ पे ही बोला था कि न्यूज़ बेस पंप करता है तो हमें वहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। एंड यहाँ पे आप देखोगे कहाँ से लगभग 2.9 से सीधे पहुंच गया था 2.40। देखने में ही बहुत छोटा लग रहा है, बट यहाँ से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये कितने परसेंट का पंप है आप खुद देख सकते हो। यहाँ पे यहाँ से अगर हम कैलकुलेट करें तो लगभग 15% का ये पंप है जो स्टॉक मार्केट में महीनों सालों में हम मानते हैं कि हमें मिलेगा। तो ये एक दिन का इसका यहाँ पे पंप था, एक कैंडल के अंदर इतना ऊपर ये पंप कर गया था। उसके बाद दूसरी बात आप देखोगे यहाँ पे एक और जो बैंक था यूएस का जिसका नाम है जेपी मॉर्गन बैंक, इन्होंने भी मेटावर्स के अंदर एंटर करा, जहां पे ये न्यूज़ आप पढ़ सकते हो, JP Morgan become the first bank to enter metaverse, open a log in Decentraland. इन्होंने भी बेसिकली एक वर्चुअल अपना लॉग यहाँ पे ओपन करा था Decentraland माना के इकोसिस्टम के अंदर, जो इनका वर्चुअल वर्ल्ड है उसके अंदर। जहाँ पे आप डेट डेट देखोगे, यहाँ पे डेट देखो सत्रह दो हज़ार बाईस, यहाँ पे सत्रह फरवरी की डेट है। और यहाँ पे आप माना चार्ट के अंदर देखोगे तो हम सत्रह फरवरी को देखते हैं माना कहाँ था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सत्रह तारीख को यहाँ पे ये रहा माना का प्राइस लगभग लगभग 3.34, लगभग वही रेंज जो हमारी पुरानी वाली रेंज थी 3.40 के आसपास, वहां तक ये पंप करा था। तो एक चीज़ तो यहाँ पे क्लियर है, अगर बिटकॉइन थोड़ा फोर्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास रहता है, थोड़ा स्टेबल रहता है, तो माना को लेकर कोई न्यूज़ आती है तो आराम से हम यहाँ पे 3.40 तक इसको देख सकते हैं और वहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग अपनी कर सकते हैं। पहला प्रॉफिट बुकिंग रेंज रहेगा हमारा थ्री पॉइंट वन डॉलर और दूसरा रेंज रहेगा हमारा थ्री पॉइंट फोर जीरो डॉलर का। ये दो रेंज हमारे बहुत ही सिंपल से रहेंगे जहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करने का देख सकते हैं Decentraland यानी कि माना से।
अब बात करते हैं कि बाइंग करनी है तो हम कैसे करें और अभी हम बेसिकली कब तक इसका वेट कर रहे हैं कि ये पंप कर जाए। तो देखो जैसा कि मैं आपको यहाँ पे समझाया कि डिमांड जब बढ़ती है तब इसका पंप आता है। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पे मैटर करता है बिटकॉइन का प्राइस भी। बिटकॉइन का प्राइस अगर हम करंटली अभी देखें, अगर मैं आपको अभी दिखाऊं बिटकॉइन का प्राइस ट्रेडिंग व्यू पे यहाँ पे अपना मैं ओपन करूँ चार्ट, BTC USDT यहाँ पे मैं सर्च करूँ और यहाँ पे बिटकॉइन का अगर मैं चार्ट ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो अभी बिटकॉइन का प्राइस जो चल रहा है लगभग यहाँ पे चल रहा है forty one thousand two hundred dollar के आसपास। अगर बिटकॉइन यहाँ पे थोड़ा स्टेबल रहता, अभी नीचे की साइड गिर रहा है, अगर ये थोड़ा स्टेबल यहाँ पे होता forty two thousand, forty three thousand dollar पे थोड़ा ग्रीन में चल रहा होता तो डेफिनेटली यहाँ पे माना अच्छा परफॉर्म कर रहा होता थोड़ा बहुत। और अगर माना को लेके वहाँ पे कोई और अच्छी न्यूज़ आ जाती तो वो और डबल अच्छा परफॉर्म करता। इस तरीके से कोई भी यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी डबल परफॉर्म करती है जब उसको लेके कोई अच्छी न्यूज़ आ जाए उसकी डिमांड वहाँ पे बढ़ जाती है, क्योंकि ऊपर से मार्केट भी यहाँ पे अच्छी हो, बिटकॉइन अच्छा हो, तो वो डबल यहाँ पे परफॉर्म कर जाती है। माना भी तभी डबल तरीके से परफॉर्म करेगा जब इसको लेके कोई पार्टनरशिप का यहाँ पे अनाउंसमेंट होगा। अनाउंसमेंट की बात करें तो रिसेंटली अभी कुछ दिन के अंदर कोई ऐसा अनाउंसमेंट नहीं आया है, बट हाँ जैसे Decentraland ग्रो कर रहा है, जितनी पार्टनरशिप इनकी बड़ी कंपनी के साथ होंगी जैसे सैमसंग जैसी, जेपी मॉर्गन जैसे बैंक के साथ, तो डेफिनेटली आने वाले समय के अंदर कोई भी पार्टनरशिप का अनाउंसमेंट यहाँ पे चांसेस हाई हैं कि कभी भी आ सकता है। अभी आप देखो कि रिसेंटली एक यहाँ पे बैंक ने और यहाँ पे पार्टनरशिप करी है, आप देखोगे सैंडबॉक्स के साथ, जो भी जो कि यहाँ पे माना Decentraland जैसे ही आप जानते हो कि सैंडबॉक्स के बारे में, और वहां पे आप देखोगे सैंडबॉक्स भी उसी तरीके से पंप करा। तो ये न्यूज़ बहुत इंपैक्ट करती है मार्केट के ऊपर। साथ ही साथ बिटकॉइन का स्टेबल रहना भी जरूरी है। ये दो चीज़ें हैं जो मार्केट के अंदर किसी भी क्रिप्टो करेंसी को अच्छा खासा पंप करवा सकती हैं। तो हमें इसी का वेट करना है, इंतजार करना है। Decentraland एक ग्रो करता हुआ इकोसिस्टम हम सभी लोग जानते हैं, टीम अच्छी है, इवेंट वगैरह भी इतना ज़्यादा इसके है नहीं, लेकिन हाँ पार्टनरशिप की जैसी न्यूज़ आएगी उसी का हमें वेट करना है और वहीं पर हमें प्रॉफिट बुक करना है। इसको दिमाग के अंदर बिठा लो, क्योंकि पिछली बार जो जो चीज़ें यहाँ पे हुई हैं, जो सैमसंग वाली पार्टनरशिप या जेपी मॉर्गन वाली, उससे आपको इतना तो क्लियर हो गया होगा कि मार्केट अगर ठीक ठाक है, मतलब बिटकॉइन अगर फोर्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास है, मतलब ज़्यादा अच्छा पंप नहीं करा है और Decentraland माना अच्छा खासा पंप करी है, तो हमें Decentraland से प्रॉफिट वहाँ पे बुक करना है। बाकी अगर आपको बाइंग के लिए एरिया देखना है तो मैं कहूँगा मेरा जो एरिया रहेगा पर्सनली 2.25 डॉलर, ये मेरा पहला एरिया रहेगा जहाँ पे मैं लॉन्ग टर्म बाइंग देखूंगा। दूसरा टू डॉलर का रहेगा। बाकी हम सब लोग जानते हैं Decentraland माना यानी कि छप्पन रुपये में मिला करता था आज से एक साल पहले, हमने बाय सेल भी करा इसको खूब। अभी जो इसकी वैल्यू है डेफिनेटली अभी ये प्रॉफिट में है सबके लिए। देखने में लगता है कि बहुत डाउन है, बट एक्चुअल में ये अपने एक साल के ऑल टाइम हाई के हिसाब से यहाँ पे ठीक ठाक चल रहा है मेरे हिसाब से, जहाँ तक मैं मानता हूँ। आईएनआर के अंदर बात करें <clears throat> तो आईएनआर के अंदर आपको बाय करना है, जो रेंज यूएसडीटी के अंदर मैंने आपको बताई वही रेंज यहाँ पे 177 के आसपास रहेगा पहला, और दूसरा बाइंग रेंज जो रहेगा वो रहेगा 153, 155 के आसपास का, जो हमारी ठीक ठाक बाइंग बनेगी लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप करना चाहते हो तो। बाकी टाइम के ऊपर डिपेंड करेगा कौन से टाइम में कौन सी चीज़ चलनी है। टेक्निकली हम देखें तो हम दो चीज़ें यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। पहली चीज़, अगर यहाँ पे मैं आपके सामने फोर आवर का चार्ट माना का दिखाऊँ तो हम क्लियरली यहाँ पे एक चीज़ ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, देखो यहाँ से हमने ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा एंड यहाँ पे ये जो लेवल है ये होल्ड करना जरूरी है 2.4 डॉलर के आसपास, 2.39, 2.4 डॉलर। अगर इस प्राइस को होल्ड करता है माना का प्राइस तो डेफिनेटली यहाँ से हम ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ऊपर की साइड मूव कर जाएंगे और प्राइस जो है 2.48 या फिर यहाँ से और ऊपर साइड मूव कर सकता है। लेकिन अगर ये टूट गया तो यहाँ से फिर हम गिर के आएंगे सीधे 2.25 के आसपास, जो अच्छा खासा गिरावट होगी माना के अंदर। तो सिंपल है, एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, ब्रेक होता है हम नीचे की साइड गिरेंगे। वैसे ही सेम बिटकॉइन के अंदर कंडीशन बनी हुई है। बिटकॉइन अगर 40,800 डॉलर के लेवल को ब्रेक करता है तो माना भी नीचे की साइड ब्रेक करेगा। बिटकॉइन अगर टिका रहता है तो माना भी वहां पर टिका रहेगा। होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, आपको यहाँ पे क्लैरिटी मिल गई होगी क्या हमें करना है क्या नहीं करना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली लाइक शेयर सब्सक्राइब करेगा। ट्रेड के लिए आप इस ट्रेंड लाइन को यूज कर सकते हो, डेफिनेटली आपके ये फोर आवर चार्ट में ट्रेंड लाइन काम आ सकती है। बाकी अगर आप माना को लॉन्ग टर्म में बाय करना चाहते हो तो आप क्रॉस ओवर का भी वेट कर सकते हो। ये हमारे क्रॉस ओवर का इंडिकेशन हमें नहीं मिला है, ये आता है तो डेफिनेटली एक और अच्छी बाइंग हमें माना के अंदर मिल सकती है। बाकी क्या आपने बाय करा है नहीं करा माना को, डेफिनेटली आप कमेंट करके बता सकते हो। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए।